Okay everyone, तो अब इस थर्ड चैप्टर पे मैं आपको बताऊंगा कि आपको आर में अगर किसी चीज़ को कमेंट इन कमेंट आउट करना है, ठीक है, आप कोई कोड एग्जीक्यूट करना चाहते हो या फिर कोई कमेंट लिखना चाहते हो, ठीक है, और उस कोड उस कमेंट को कोड से एक्सक्लूड रखना चाहते हो, तो ताकि मतलब आप चाहते हो कि कोई कुछ आप लिखो और वहाँ पे आर जो है वो उसको इग्नोर कर दे, तो आपको कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। पहले तो मैं इसको क्लीन कर देता हूँ, ये लास्ट वाले चैप्टर का था, ठीक है। तो अब कमेंट क्या होती है मैं इसको भी समझा देता हूँ बेसिकली आपको। कमेंट क्या होती है, कमेंट बेसिकली कोई भी कोडिंग को एक्सप्लेन करना या सिचुएशन को एक्सप्लेन करने के लिए अपन यूज़ करते हैं, ठीक है, ताकि वो एक प्रॉपर रीडेबल फॉर्मेट में आ जाए, ठीक है, ताकि हम प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर पाएँ, प्रॉपरली टेस्ट कर पाएँ। ये जब आप ग्रुप में काम करोगे ना किसी कंपनी में, तब सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ताकि आप प्रॉपरली किसी कोड को दिखा पाओ, शो कर पाओ, प्रेजेंट कर पाओ, ठीक है। तो जब आपको आर लैंग्वेज पे कोड या कमेंट को एग्जीक्यूट करना है तो आप हैशटैग का यूज़ करोगे, ओके, ऐसे हैश का यूज़ करोगे तो क्या करेगा, इस हैश के अंदर पे ये हैश प्लस नेक्स्ट लाइन, इसके अंदर आप जो भी लिखोगे ये एग्जीक्यूट नहीं होता है, ठीक है। आप एंटर का बटन दबाओगे, अब आपका टर्मिनल चालू हो जाता है यहाँ से, ठीक है। तो मैं आपको इसका एक प्यारा सा रुको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। मान लो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा आ, ऐसे, इसको पहले मैं क्लीन करता हूँ यार, ये मुझको जम नहीं रहा है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि this is a proper comment, ठीक है, ये मैं लिखा हूँ। अब मैं नीचे आता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ इस टर्मिनल पे हेलो, या यहाँ लिखता हूँ हाय शरद खरे, ठीक है। एंटर का बटन दबाता हूँ तो देखो शरद खरे प्रिंट हुआ, this is proper comment ये प्रिंट नहीं हुआ, ठीक है। तो ये जो होता है ना, ये प्रॉपर कमेंट को शो करने के लिए होता है। तो ये जो फाइल होती है ऊपर में, आप यहाँ भी लिख सकते हो उसको, ऐसे करोगे, यहाँ लिखोगे this is proper comment, ठीक है, C O M M E N T. अब आप बोलोगे सर ये क्या है, ये जो ऊपर में लिखा हुआ है, अपन इस पे जाएंगे, ये आपका पूरा कोड पैनल है, ये तो टर्मिनल है, ये आपका कोड पैनल है। जो भी कोड आप लिखना चाहते हो ना, सोर्स आप यहाँ पे लिखते हो उसको। हम जब फाइल शेयरिंग करते हैं ना कोड्स की, तो वो यही शेयरिंग होती है। मैं तो टर्मिनल पे आपको दिखा रहा हूँ पूरी चीज़ें अभी एग्जीक्यूट, क्योंकि एग्जीक्यूशन चल रहा है हमारा अभी, अभी इस पर आए नहीं है अपन, ठीक है। तो ये प्रॉपर कमेंट, मैं एंटर का बटन दबाऊंगा और जो लिखना है मुझको ना, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ लिख देता हूँ मैं हाय शरद खरे। अब मैं एंटर का बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे इसकी रन की कमांड अलग से दी हुई है, और ये रन की कमांड मैं दबाऊंगा ना तो एक साथ सारे कोड एग्जीक्यूट होते हैं यहाँ पर टर्मिनल पे, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर है, ये डायरेक्ट टर्मिनल है, डायरेक्ट हमारी कंसोल विंडो है, और ये जो है हमारा जो कोडिंग पैनल है, ठीक है। आप इसको यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हो, आप जैसे करना है। मैं फोकस कर रहा हूँ इस पर, तो इसलिए आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये सिंपल इस तरह कमेंट का आउटपुट है। अब मान लो ये तो एक लाइन थी यार, ये तो एक लाइन थी। अब इसके आगे पीछे भी अगर आप लिखना चाहते हो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे मैं यहाँ पर फिर से देता हूँ, मैं यहाँ देता हूँ हाय शरद खरे, ठीक है। अब मैं इसी के आगे अगर कमेंट लिखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर भी कमेंट लिख सकता हूँ, ठीक, this is a comment, यहाँ पर भी लिख सकता हूँ, C O M M E N T, यहाँ पर भी लिख सकता हूँ। और अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो क्या एग्जीक्यूट होगा, देखते हैं। ये देखो क्या प्रिंट हुआ, केवल शरद खरे प्रिंट हुआ। This is comment जो है ये प्रिंट नहीं हुआ क्योंकि अपन ने उसको हैशटैग दे दिया है, पहले की चीज़ें तो कोई मतलब नहीं उसको, ठीक है। तो ऐसे आप कर सकते हो, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और आपको बताता हूँ, एक गलती मत करना, एक जो गलती होती है जो नॉर्मली लोग करते हैं वो गलती आप मत करना। लोग कई बार क्या करते हैं, जैसे उन्होंने हैशटैग दिया, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ना क्योंकि ये बहुत ज़रूरी होता है, ठीक। लोग आ, आपने हैशटैग दिया और यहाँ पर आपने दे दिया इन्वर्टेड कॉमा और इसके बीच में आपने लिख दिया हाय शरद खरे, ठीक है, या with normal Sharad, hi Sharad आपने लिख दिया इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। तो प्रॉब्लम क्या होगी, आप एंटर का बटन दबाओगे ना तो ये देखो ये जो प्रॉब्लम होनी है ये एग्जीक्यूट नहीं होगी, ठीक है। मैं आपको इसको प्रॉब्लम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस तरह से मत लिखना, इस तरह से बहुत कंफ्यूजन होती है। आपको अगर लिखना है, आप एक कमांड को दो जगह लिखने वाले हो तो ऊपर वाला लाइन आप कुछ और करोगे, नीचे वाला लाइन कुछ और करोगे। प्रॉब्लम क्या है इसमें, जैसे कि ये ये हैश अपन ने ले लिया, ओके, एक्चुअली गलती से मैंने एंटर का बटन दबा दिया था, ये हैश मैंने ले लिया और यहाँ पर मैं इसको देता हूँ हाय शरद, याद है मैंने हैशटैग के अंदर दिया है ना इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। अब मैं यहाँ थोड़ा सा और आगे आता हूँ और यहाँ पर अगर मैं फिर से दे देता हूँ हाय शरद, देखो क्या होता है, इसको इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर दो, ठीक है, ये प्रिंट नहीं होगा। तो लोग क्या करते हैं ना, ये लाइन अलग हो जाती है, ये लाइन अलग हो जाती है। तो मेरा ये कहना है आपको जब कमेंट देना है तो यहाँ स्टार्टिंग पे मत देना, कमेंट हमेशा लास्ट में आनी चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, ये देखो ये यही पूरा यही सीन बना है, लेकिन हमने इसमें कमेंट क्या करी है, हमने बाद में दी है, हमने लिखा जो है वो पहले लिखा है। इसमें क्या हुआ, कमेंट ये पहले लिख दिया अपन ने, या या आप इसको यहाँ से हटा दो, इसको यहाँ से हटा दो, ये जो है चलो इसको भी हटा दो यहाँ से, कोई प्रॉब्लम नहीं। तब भी देखो क्या एग्जीक्यूट होगा, देखो नहीं हुआ। स्टार्टिंग में कमेंट नहीं देना, मैं इसलिए समझा रहा हूँ आपको। और अगर देना है तो आप क्या करोगे, हाय शरद केवल लिखो और इसको नीचे लिखोगे, ठीक, इसको नीचे लिखोगे तब आपका ये प्रिंट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है, गलती नहीं करना। अब इसमें एक चीज़ और बताता हूँ आपको कि मल्टी लाइन अगर है आपके पास में, जैसे ये लिखा हुआ है मल्टी लाइन कमेंट आपको देनी है, तो क्या करोगे, कुछ नहीं, सिंपल, हर बार आपको हैशटैग का यूज़ करना है। आप कुछ भी लिखो, एंटर दबाओ, फिर कुछ भी लिखो, एंटर दबाओ, फिर कुछ भी लिखो, एंटर दबाओ, सॉरी, उसके बाद आप यूज़ करना। हर एक कोडिंग पे ना अलग अलग होता है, मल्टी लाइन के लिए अलग होता है, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें तो आपको जैसे लिखना है आप वैसे लिखो, कमेंट हो जाएगा। बस हैशटैग का यूज़ करो, कमेंट हो जाएगा, सिंपल। और जो आपको प्रिंट करना है, या तो आप उसको हाई शरद कर दो इन्वर्टेड कॉमा में, या फिर उसको प्रिंट कर दो इसके अंदर राउंड ब्रेसेस के अंदर, ओके, और हाई शरद कर दो, ठीक है, दोनों तरीके से प्रिंट होगा। बस कमेंट का ध्यान रखना कि पहले नहीं देना है, मतलब जो जो मैंने बताया ना इसमें पूरा, इसका थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इसको सेव करवा देता हूँ, ठीक है, ये पूरे के पूरे पैनल को नहीं रहने देता हूँ, ठीक है। चलो ठीक है, अब फटाक से बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट ट्यूटोरियल की तरफ। रोकता हूँ इसको यहाँ पे, ओके, चलो।